जाहिर है आप सोच रहे होंगे कि आखिर सत्तर के दशक की ये ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीर हम आपको क्यों दिखा रहे हैं, कौन है ये शख्स? तो ध्यान से सुनिए, दुनिया में जब जब दिलेर जासूसों की बात होगी तब तब इस शख्स का चेहरा सामने आएगा। भारतीय खुफिया agency Indian Research and Analysis Wing यानी रॉ ने इसे नाम दिया था टाइगर। वो टाइगर जो भारत का शेर था, वो टाइगर जिसने अकेले ही पूरे pakistan को हिला दिया था, वो टाइगर जो हिंदुस्तान की धरोहर था तो pakistan के लिए खौफ का दूसरा नाम। वो टाइगर जिसने हंसते हंसते अपनी जवानी अपनी धरती मां के लिए कुर्बान कर दी। वो टाइगर जिसने एक दिन अपनी जिंदगी अपने वतन हिंदुस्तान पर कुर्बान कर दी, मगर उसी हिंदुस्तान ने उसे भुला दिया। साल उन्नीस सौ बावन, श्री गंगानगर, राजस्थान। इन्हीं गलियों में पला बढ़ा था हिंदुस्तान का असली टाइगर। नाम था उसका ravindra kaushik. वो नौजवान जो आगे जाकर हिंदुस्तान की असमत बचाने वाला था। ravindra kaushik के बारे में कहा जाता है कि हिंदुस्तान के इतिहास में उससे बड़ा जासूस न कोई हुआ है और न ही कभी होगा। यहां तक कि मुल्क के बड़े से बड़े जासूस भी रविंद्र को अपना गुरु मानते हैं। pakistan की जेल में जासूसी के आरोप में सजा काट कर आए रूपलाल भी रविंद्र को ही अपना उस्ताद मानते थे।
तो रूपलाल ने भी ये बताया कि मैं एक अपने आप को बहुत बड़ा जासूस समझता हूँ, लेकिन ravindra kaushik के मुकाबले में मैं कुछ ही नहीं था।
ravindra kaushik उर्फ टाइगर की दास्तान जितने खतरों से भरी हुई है, उनके जासूसी की दुनिया में उतरने की कहानी भी उतनी ही दिलचस्प है। दरअसल ravindra kaushik को बचपन से ही एक्टिंग करने का शौक था। ravindra kaushik के इस शौक का अंदाजा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। हर तस्वीर एक अलग अंदाज में। कहीं ravindra kaushik जीसस बने खड़े हैं तो कहीं मुंह में सिगरेट दबाए किसी रईस की तरह। और यही शौक उनके लिए जासूसी की दुनिया का पहला कदम बन गया।
उन्नीस सौ बहत्तर में ravindra kaushik ने लखनऊ के एक यूथ फेस्टिवल में हिस्सा लिया। इस फेस्टिवल में एक नाटक में रविंद्र एक भारतीय जासूस का रोल निभा रहे थे जो चीन में फंस जाता है और फिर यातनाएं सहता है। कहते हैं ravindra kaushik की एक्टिंग देखकर सेना के कुछ अधिकारी इतने प्रभावित हुए कि उन्हें मिलिट्री इंटेलिजेंस का हिस्सा बना लिया और रविंद्र को पहले ही मिशन के तौर पर उस मुल्क में भेजा गया जो उस वक्त हिंदुस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन था, यानी pakistan. माना जाता है कि ravindra kaushik को pakistan में एक रेसिडेंट एजेंट के तौर पर भेजा गया था और कौशिक का काम था हिंदुस्तान के खिलाफ पाकिस्तानी साजिश का सुराग हासिल करना। कहते हैं ravindra kaushik का पहला मिशन बेहद कामयाब रहा, जिसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में उसे एक और बड़े मिशन के लिए भेजा गया और इस बार मिशन के लिए रविंद्र को एक नया नाम दिया गया, वो नाम जो आगे चलकर pakistan में उनकी सबसे बड़ी पहचान बनने वाला था, और वो नाम था नबी अहमद शाकिर। pakistan में घुसने के बाद नबी अहमद शाकिर यानी ravindra kaushik ने धीरे धीरे अपनी पैठ बनानी शुरू की और अपने रहने के लिए ठिकाना चुना लाहौर को। मिशन बहुत बड़ा था, लिहाजा ravindra kaushik ने लोगों की नजरों से बचने के लिए लाहौर के एक बड़े कॉलेज में दाखिला भी ले लिया। कहते हैं कॉलेज में दाखिला मिलते ही उसके आधार पर जाली दस्तावेज बनवाए और उसी कॉलेज से एल एल बी की डिग्री हासिल कर ली। एक हिंदुस्तानी pakistan में न सिर्फ अपनी पहचान छिपा रहा था, बल्कि वहां की एकेडमिक डिग्री भी हासिल कर रहा था। जाहिर है एक हिंदुस्तानी के लिए pakistan में ये काम कतई आसान नहीं था। फिर भी एक शातिर जासूस की तरह ravindra kaushik पूरी चपलता से सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ता चला जा रहा था। लेकिन रविंद्र का असली मकसद अभी बाकी था। लाहौर में पहचान बनाना और डिग्री हासिल कर लेना तो सिर्फ एक जरिया था, क्योंकि हिंदुस्तान के इस टाइगर का असली मिशन तो अब शुरू होने वाला था और ये मिशन था पाकिस्तानी फौज का हिस्सा बनना।